गुजरात में कटा 10 लाख का चलान कार मालिक ने तुरंत भरा जुर्माना नमस्कार नए जाता जातनीमों के लागू होने के बाद लोगों ने जाता जातनीमों का पालन करना शुरू कर दिया लेकिन बाद में जब ट्रैफिक पुलीस की सक्ती कम होने लगी तो लोगों ने मनमानी शुरू कर दी शायद इसलिए जब गुजरात के एहमदाबाद में चेकिंग शुरू हुई तो लोगों की सिटी पिटी गुम हो गई क्यूकि एक भाई का चलान एक जा दो हजार रुपे का नहीं बलके लगभग 10 लाख रुपे का कटा इस बाद को खुद एहमदाबाद पुलीस के ट्वीटर हैंडल ने ट्वीट किया है दरसल एहमदाबाद के सिंदु भवन रोड पर ट्राफिक पुलीस गुजराज में ड्यूटी कर रही थी समाने जांच हो रही थी इसी दोरान पुलीस ने पोर्ष कार को रोका उस कार में पहली चीज नंबर प्लेट नहीं थी दूसरे जब मालिक ने वहान के कागज और लाइसेंस के लिए कहा तो वे भी उनके पास नहीं था इसके बाद ट्राफिक पुलीस ने वहान के मालिक पर 9,80,000 रुपे का चलान कार्ट दिया और अब यह कहा जा रहा है कि नए जाता जातनियम के लागू होने के बाद यह सबसे महगा चलान बन गया है खैर रिपोर्ष के मुताबिक कार के मालिक ने भी इस जुर्माने का भुगतान कर दिया है लेकिन गाड़ी के चलान के कीमत कार की लागत से बहुत दूर है पोर्ष कमपनी की जहकार बहुत महंगी है बजार में इसकी कीमत की बात करे तो इसकी कीमत लगभग पोने दो क्रोड है और रिपोर्ष के अनुसार अब तक गुजरात पुलिस ने पिछले महीने में लगभग 9-10 ऐसी महंगी गाडियों का चलान किया है